नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कर्क राशि वालों के मार्च माह के राशिफल के बारे में कि कैसा रहने वाला है मार्च 2024 कर्क राशि के जातकों के लिए और क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है कर्क राशि के जातकों के साथ इस महीने। इसी के बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे कि कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य, आपकी शिक्षा, प्रेम प्यार, वैवाहिक जीवन, भाग्य, करियर अथवा व्यापार की स्थिति मार्च के महीने में। और बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, क्योंकि अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले आपके स्वास्थ्य की कि कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य मार्च के महीने में। तो 17 मार्च से पहले आपको दांतों से रिलेटेड समस्या हो सकती है, थोड़ी बहुत समस्या दांतों से रिलेटेड रहेगी। और 17 मार्च के बाद आपको अपने पेट का थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा, आपको खाने पीने में बहुत ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि आपको पाचन से संबंधित समस्या हो सकती है। साथ ही साथ आपको एसिडिटी की समस्या हो सकती है, पेट में दर्द की समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो यहाँ पर आपको पेट और दांत का जो है बहुत ही ध्यान देना पड़ेगा। आप जो कुछ भी खा पी रहे हैं उसके ऊपर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा ताकि आपको इन समस्याओं से छुटकारा मिल सके। अन्यथा कोई बड़ी यहाँ पे परेशानी आती नहीं दिख रही है, परंतु ये छोटी मोटी समस्याओं का आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब यहाँ पे बात करें अगर आपकी शिक्षा की कि शिक्षा कैसी रहेगी, तो 16 मार्च से पहले आपकी शिक्षा काफ़ी अच्छी है। अगर कोई एडमिशन लेना चाह रहे हैं या कुछ भी नया करना चाहते हैं, कोई नया कोर्स करना चाहते हैं, तो शिक्षा के लिहाज से 16 मार्च के पहले का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। आपका मन भी जो है शिक्षा में लगेगा, आप बिल्कुल फोकस्ड रहेंगे जो आप कर रहे हैं। परंतु 16 मार्च के बाद शिक्षा में थोड़ी सी समस्या आती हुई दिख रही है। यहाँ पे आपकी चीज़ें जो हैं वो आपके अनुकूल नहीं रहेंगी और आप, आपके अकॉर्डिंग नहीं चलेंगी। 16 मार्च के बाद शिक्षा से आपका मन भी थोड़ा सा भटकता हुआ दिख रहा है, आपका मन नहीं लगेगा, माइंड डाइवर्ट होगा किसी और चीज़ की तरफ और आपको ये लगेगा कि जो आप कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पे बिल्कुल फोकस रखना है अपने गोल पे, अपने टारगेट पे। जिस भी कोर्स में आपने एडमिशन लिया है उसके ऊपर फोकस रखिएगा, क्योंकि यही आगे चल के आपको फ़ायदा पहुँचाएगा। आपके जो भी डिसीजंस हैं अच्छे हैं पढ़ाई को लेकर, तो 16 मार्च के बाद आप अपने माइंड को डाइवर्ट मत होने दीजिएगा और किसी की बातों में मत आइएगा। अब यहाँ पे अगर बात की जाए प्रेम प्यार की कि कैसा रहेगा कर्क राशि के जातकों का प्रेम प्यार मार्च के महीने में, तो 17 मार्च से पहले तो आपकी लव रिलेशन की स्थिति जो है वो नॉर्मल है, सारी चीज़ें नॉर्मल रहेंगी। परंतु 17 मार्च के बाद पार्टनर के मूड में आपको अचानक से बदलाव देखने को मिलेगा। आपको ये लगेगा कि अचानक से जो है आपके पार्टनर का नेचर इतना चेंज कैसे हो गया। वो बात बात में उनके अंदर थोड़ी सी आपको परेशानी दिखेगी और वो थोड़े से असहज महसूस करेंगे अपने आप को, एकदम से जो है एबनॉर्मल बिहेवियर करना शुरू कर देंगे। तो ये थोड़ी सी समस्या रहेगी उनके साथ, उनका मूड बहुत स्विंग रहेगा।
एक पल में उनका मूड कुछ होगा और दूसरे पल में उनका मूड कुछ होगा। तो यहाँ पे थोड़ी समस्या आपको झेलनी पड़ सकती है सत्रह मार्च के बाद अपने पार्टनर के साथ। और अगर आप बात करें आपके वैवाहिक जीवन की, तो मैरिड लाइफ वैसे आपकी अच्छी रहेगी और मार्च के महीने में, परंतु लाइफ पार्टनर के स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत समस्या आती रहेगी और ये समस्या रुक रुक कर आएगी, कभी कोई समस्या कभी कोई समस्या, तो स्वास्थ्य में उनकी दिक्कत रहेगी मार्च के महीने में। बाकी थोड़ी सी चिड़चिड़ाहट उनके अंदर रहेगी, मिसअंडरस्टैंडिंग और कम्युनिकेशन इश्यूज भी रहेंगे आप दोनों के बीच में। तो मैरिड लाइफ वैसे तो अच्छी है, परंतु ये छोटी छोटी चीज़ें बीच बीच में आती रहेंगी जिससे आपको थोड़ी सी समस्या उत्पन्न हो सकती है। वैसे कोई मेजर इश्यूज नहीं है मैरिड लाइफ को लेकर। अब यहाँ पे अगर बात करें सबसे इंपॉर्टेंट विषय आपके भाग्य की, तो भाग्य आपका अच्छा है और आपको बस इतना करना है कि जो भी काम आप करना चाहते हैं सिर्फ उसी काम पर फोकस करें, आपको उसमें सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर आप बार-बार अपना लक्ष्य चेंज करते रहेंगे और बार-बार अपना ध्यान किसी और काम पे केंद्रित करते रहेंगे तो आप जो पहले वाला काम कर रहे हैं उसमें भी सफल नहीं हो पाएंगे। तो भाग्य आपका अच्छा है, परंतु आपको अपने काम के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। तो भाग्य के लिहाज से भी काफ़ी अच्छा महीना रहेगा आपका मार्च का। बाकी करियर की अगर बात की जाए तो 16 मार्च से पहले आप अपने कार्य क्षेत्र में बॉस की तरह बिहेव करेंगे, आप अपनी मर्जी चलाएंगे हर काम में, किसी के दबाव में आके आप काम नहीं करेंगे। ऐसी स्थिति 16 मार्च के पहले रहेगी, आप अपने क्षेत्र के राजा रहेंगे, परंतु 16 मार्च के बाद ये स्थिति बिल्कुल पलट जाएगी। आपको जो है काम से रिलेटेड थोड़ा सा तनाव रहने लगेगा और अपने कार्य क्षेत्र में आप थोड़ा सा डाउन फील करेंगे। काम से रिलेटेड थोड़ी बहुत समस्या आपको आ सकती है यहाँ पे, क्योंकि आपके टारगेट जो हैं पूरे होने में आपको बहुत ही मुश्किलें और समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो 16 मार्च से पहले तो आपकी स्थिति बहुत अच्छी है कार्य क्षेत्र में, परंतु 16 मार्च के बाद जो है कार्य को लेके बहुत ही ज़्यादा परेशानी आप फील करेंगे और बहुत सारी समस्याएं एक साथ आपके ऊपर आती दिख रही हैं 16 मार्च के बाद। तो यहाँ पे मैं आपको अभी उपाय भी बताऊंगा जिन्हें अगर आप करते हैं तो इन समस्याओं से भी छुटकारा पा सकते हैं। अब अगर बात की जाए आपके व्यापार भाव की, तो व्यापार भाव में जो भी कम, कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में है, मार्केटिंग इंडस्ट्री में है, IT industry में है, इन सब के लिए व्यापार काफ़ी अच्छा रहने वाला है और व्यापार में बहुत ही फ़ायदा भी होने के योग बनते दिख रहे हैं। डेली इनकम में वृद्धि होती दिख रही है। अगर आप इन फील्ड से रिलेटेड कोई भी व्यापार करते हैं, कोई भी बिजनेस करते हैं, तो आप यहाँ पे अपने उस व्यापार को एक्सपेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, क्योंकि आपको उसमें बहुत ही अच्छे सफलता के योग बनते यहाँ पे दिख रहे हैं। तो व्यापार के लिहाज से भी मार्च का महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आप कुछ नया करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। व्यापार के लिहाज से अच्छा महीना है, परंतु एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवा लीजिएगा, क्योंकि आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति कैसी है इसके अनुसार भी चीज़ें डिपेंड करती हैं। ये एक जनरल प्रेडिक्शन है जो, जो कि चंद्र राशि के ऊपर आधारित है और जो आपकी कुंडली होगी वो स्पेसिफिक आपके लिए है, क्योंकि एक राशि कई लोगों की हो सकती है, परंतु बर्थ चार्ट में जो आपके ग्रह हैं वो किस स्थिति में है ये भी डिपेंड करता है। वो आपकी कुंडली को देखने के बाद ही पता चल पाता है।
अब जैसा मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा जिससे आप अपने इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको रोज़ाना मंगल का बीज मंत्र 108 बार जाप करना है, साथ ही साथ चंद्र का बीज मंत्र भी आपको रोज़ाना 108 बार जाप करना है और हनुमान चालीसा का पाठ आपको रोज़ाना करना है। अगर आप इतने उपाय करते हैं, इन तीन उपाय के साथ आपका ये मार्च का महीना आपके लिए बहुत ही उत्तम सिद्ध हो सकता है। तो एक बार इन उपायों को करके देखिएगा, आपको लाभ मिलेगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।